तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। आज शुक्रवार है, शुक्रवार शनिवार को मैं हिंदी पढ़ाता हूं। प्यारे बच्चों, हिंदी का यह हमारा दूसरा वीडियो है, ठीक है। प्यारे बच्चों, हिंदी में मैं दिगंत भाग दो शुरू कर चुका हूं और हिंदी का यह हमारा दूसरा वीडियो है। यदि आपने अभी तक प्रथम वीडियो नहीं देखे हैं तो आप अवश्य रूप से देखें। प्रथम वीडियो में मैंने बतलाया गद्यखंड क्या होती है, काव्यखंड क्या होती है और गद्यखंड और काव्यखंड में अंतर स्पष्ट किया था, ठीक है। प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे आपके बुक में, ठीक है, गद्यखंड और काव्यखंड दिया हुआ है। आपको गद्यखंड और काव्यखंड रट लेना है। गद्यखंड जो भी लिखते हैं उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम लेखक कहते हैं, ठीक है। अब प्यारे बच्चों, गद्यखंड के अंतर्गत देखिएगा एक से लेकर के तेरह चैप्टर यानी तेरह अध्याय आपको दिए हुए हैं। प्रथम है बातचीत। तो बातचीत को कौन लिखे? तो बालकृष्ण भट्ट। तो बालकृष्ण भट्ट क्या कहलाए? वो लेखक कहलाए। तो इस प्रकार आपको याद करना है, ठीक है। आपके बुक में है ना मिल जाएगा। ये देखिए बुक है गद्यखंड एक से लेकर तेरह तक। गद्यखंड को कौन लिखे? बालकृष्ण भट्ट। वही हम पद की बात करें तो पद में करबक, ठीक है, जो कौन है न लिखे? मलिक मोहम्मद जायसी। प्यारे बच्चों, यदि आपके पास बुक नहीं है तो आप कॉपी में लिखने के लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप उस लिंक को क्लिक करें, ठीक है, और कॉपी में हमारे वेबसाइट से लिख लें, ठीक है। हम गद्यखंड भी दे हम गद्यखंड भी वेबसाइट में दे दिए हैं एक से लेकर के तेरह तक, यानी कि बातचीत के लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, चूँकि हम यहाँ लिख सकते हैं नहीं, स्पेस आपका नहीं है। और काव्यखंड के अंतर्गत भी एक से लेकर के तेरह तक मैंने लिख दिया है। आप कॉपी में लिखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाए, वहाँ लिंक मिल जाएगा, क्लिक है ना कर ना लीजिएगा, ठीक है। और आप अध्याय के जो भी लेखक है यानी गद्य के जो भी लेखक है, लेखक का नाम है ना लिख लें, और काव्यखंड के अं, ये अंतर्गत जितने भी काव्य हैं उनके कवि का नाम लिख लें, ठीक है। प्यारे बच्चों, गद्यखंड के अंतर्गत आज मैं विधाएं बतलाऊंगा कि आखिर इनकी विधाएं क्या हैं। देखिए प्यारे बच्चों, गद्यखंड के अंतर्गत एक से लेकर के तेरह अध्याय दिया हुआ है। अब जैसे हम बातचीत की बात करें तो बातचीत आपसे पूछेगा कि किस प्रकार का गद्य है, ठीक है, यानी इनकी विधाएं क्या हैं। तो प्यारे बच्चों, मैंने बतलाया था कि गद्य के अंतर्गत क्या क्या आते हैं। तो गद्य के अंतर्गत कहानी आता है, निबंध आता है, भाषण आता है, ठीक है, डायरी आता है। ये सभी मैंने आपको प्रथम वीडियो में बतलाया था। अब आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि बातचीत किस प्रकार का गद गद्यखंड है या बातचीत के विधाएं क्या है। तो बातचीत का किस प्रकार का गद्यखंड है, तो यह निबंध है। इसी प्रकार उसने कहा था किस प्रकार का है, तो यह एक कहानी है। इसी प्रकार संपूर्ण क्रांति क्या है, तो भाषण है। इसी प्रकार अर्धनारीश्वर निबंध है, रोज हमारा कहानी है, एक लेख और एक पत्र निबंध है और पत्र, यानी कि एक लेख तो हो गया निबंध और एक पत्र, दो भागों में दिया हुआ है, तो एक पत्र आपका हो गया पत्र हो गया, ठीक है। इसी प्रकार ओ सदा नीरा क्या हो गया, तो ओ सदा नीरा प्यारे बच्चों निबंध हो गया। सिपाही की माँ क्या है, तो एकांकी है। परगीत और समाज क्या है, तो निबंध है। जूठन क्या है, आत्मकथा है। हंसते हुए मेरा अकेलापन क्या है, तो डायरी है।
तिरिच क्या है? तो कहानी है। शिक्षा क्या है? तो संभाषण है। तो प्यारे बच्चों एक से लेकर के तेरह तक याद करने में हो सकता है कि आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती होगी, यानी याद नहीं होता होगा। प्यारे बच्चों यदि आपको याद नहीं होता होगा, जैसे कि जूठन क्या है, तो कभी-कभी आप भूल है ना जाते हैं ना होंगे कि जूठन निबंध है कि एकांकी है कि कहानी है कि आत्मकथा है। यदि इस प्रकार का दिक्कत होता है तो आज आपको दिक्कत नहीं होगा। सर्वप्रथम हम बात करें कि एग्जाम में किस प्रकार से पूछा जाएगा। प्यारे बच्चों आपका रहेगा कि तिरिच किस प्रकार का गद्यखंड है, ठीक है, या तिरिच की विधाएं क्या है, तो क्या हो जाएगा, तो कहानी हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों इसको याद करने के लिए यदि आपको ऐसे याद करने में दिक्कत होता है, याद नहीं हो पा रहा है, बार बार भूल जाते, तो प्यारे बच्चों इसका आज मैं आपको ट्रिक बत, बतलाने के लिए जा रहा हूँ, ठीक है। प्यारे बच्चों आपको एक लाइन याद करना है, वह लाइन कौन सा है, वह लाइन है, ठीक है। देखिए लाइन है, नारी की बात सदा गीत और लेख से बंधा है, ठीक है, नारी की बात सदा गीत और लेख से बंधा है। प्यारे बच्चों बंधा का यहाँ क्या तात्पर्य है, बंधा का यहाँ मतलब हमारा निकल रहा है निबंध। क्या निकल रहा है, निबंध, ठीक है। अब जैसे देखिए नारी, नारी मतलब क्या, तो प्यारे बच्चों नारी का मतलब अर्धनारीश्वर, ठीक है। क्या, तो नारी का मतलब अर्धनारीश्वर क्या है, तो बंधा, बंधा मतलब क्या है, तो निबंध। देखिए निबंध है, निबंध पकड़ा गया, ठीक है, यानी कि अर्धनारीश्वर क्या हो गया, निबंध हो गया, ठीक है। उसी प्रकार नारी की बात, प्यारे बच्चों बात से क्या होगा, तो बात से देखिए बातचीत, ठीक है, बातचीत, तो बातचीत आपका है ना क्या होगा, बंधा है मतलब निबंध, बातचीत भी आपका निबंध होगा, बिल्कुल देखिए निबंध है। फिर देखिए सदा, तो सदा से है ना क्या हो, हो जाएगा, तो प्यारे बच्चों सदा से हो जाएगा ओ सदा नीरा। देखिए कहीं चैप्टर का नाम होगा ओ सदा नीरा, यहाँ देखिए है ना ओ सदा नीरा, ठीक है। तो देखिए ओ सदा नीरा भी मेरा निबंध है, देखिए प्यारे बच्चों निबंध है कि नहीं है, बिल्कुल निबंध है। फिर देखिए प्यारे बच्चों गीत, गीत मतलब परगीत और समाज, यहाँ देखिए परगीत है हमारा, ठीक है, परगीत भी देखिए प्यारे बच्चों निबंध है, बिल्कुल निबंध है। और देखिए प्यारे बच्चों और लेख से बंधा है, लेख मतलब क्या, एक लेख, तो एक लेख प्यारे बच्चों देखिए निबंध है, बिल्कुल निबंध है। तो प्यारे बच्चों यदि हम यह लाइन याद कर लेते हैं तो कुल मिला करके हमें कितना याद देना होगा, एक दो तीन चार पाँच, यानी पांच हमें याद हो गए कि पांच हमारा क्या हो गया, निबंध। कैसे याद करना है कि नारी की बात सदा गीत और लेख से बंधा है, बंधा मतलब निबंध है। नारी से अर्धनारीश्वर, बात से बातचीत, सदा से ओ सदा निरा, गीत से परगीत और समाज, लेख से एक लेख और एक पर क्या है, तो निबंध है, ठीक है। यानी सारे के सारे क्या है, तो सारे के सारे निबंध है। तो प्यारे बच्चों तेरह में से तो पांच मैंने बतला दिया कि पांच का पांच आपका क्या है, तो पांच का पांच आपका निबंध है, ठीक है। तो शेष हम कैसे याद देना कर पाएंगे? तो प्यारे बच्चों शेष याद करने के लिए आपको क्या करना है, एक लाइन और याद करना है। वह लाइन क्या है? उसने रोज तिरछी नजरों से कहा। क्या याद करना है? उसने रोज तिरछी नजरों से कहा। क्या कहा? नारी की बात सदा गीत और लेख से बंधा है। यह लाइन आपको याद कर लेना है। तो इसमें प्यारे बच्चों देखिए, उसने रोज तिरछी नजरों से कहा, कहा का मतलब क्या? कहानी, ठीक है। कहा का मतलब क्या हो जाएगा? कहानी। प्यारे बच्चों देखिए उसने, तो उसने से यानी क्या हो जाएगा? उसने कहा था, क्या है? कहानी। कहानी मेरा है, देखिए बिल्कुल है। फिर देखिए रोज, तो रोज तिरछी नजरों से कहा, कहा मतलब क्या? कहानी। देखिए रोज कहीं है, यहाँ फाइव नंबर है, पांच नंबर, देखिए रोज भी मेरा कहानी है, बिल्कुल कहानी है। उसके बाद देखिए तिरछी, तिरछी मतलब तिरिछ, देखिए तिरिछ ये भी मेरा कहानी है, बिल्कुल कहानी है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ से मेरा कितना कंप्लीट हो गया? तो तीन, एक, दो और तीन, यानी कि पाँच तीन कितना हो गया? आठ। तो प्यारे बच्चों यदि आप यह लाइन याद कर लेते हैं तो आपको क्या हो, तो आठ आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। आपको क्या याद करना है? उसने रोज तिरछी नजरों से कहा, कहा मतलब कहानी, ठीक है। उसने रोज तिरछी नजरों से कहा, क्या कहा? नारी की बात सदा गीत और लेख से बंधा है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों तेरह में से आठ मैंने बता दिया कि कौन आपका निबंध है, कौन आपका कहानी है। अब प्यारे बच्चों जो शेष बच जाता है उसे आपको कैसे याद करना है। प्यारे बच्चों देखिए हंसते हुए मेरा अकेलापन। अब प्यारे बच्चों देखिए अकेले में लोग क्या लिखेगा, तो जाहिर सी बात है डायरी लिखेगा, अपने बारे में लिखेगा, यानी डायरी लिखेगा, ठीक है। उसके बाद प्यारे बच्चों देखिए जूठन, देखिए जूठन क्या है, तो प्यारे बच्चों आत्मकथा है। लेखक ने अपने जीवनी है ना लिखा है, जब वो बचपन में थे तो किस प्रकार टीचर जी, हेड मास्टर साहब उनको झाड़ू लगाने के लिए बोलते थे, ठीक है, वो किस प्रकार झूठा खाना खाते थे। तो यह एक आत्मकथा है प्यारे बच्चों, इसको याद करना ही पड़ जाएगा, इसका कोई ट्रिक आपका नहीं है, ठीक है। उसी प्रकार प्यारे बच्चों देखिएगा सिपाही की माँ, सिपाही की माँ क्या है, तो प्यारे बच्चों एकांकी है। और शिक्षा हमारा क्या है, तो संभाषण है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आपको क्या करना है, एक से लेकर के तेरह तक लेखक का भी नाम याद कर लेना है। यदि प्यारे बच्चों आपके पास बुक है तो आप लोग बुक से ही याद कर लीजिएगा और विधाएं अवश्य रूप से याद कर लीजिएगा कि बातचीत किस प्रकार का है। तो बातचीत किस प्रकार का है, निबंध है, उसने कहा था कहानी है, संपूर्ण क्रांति भाषण है, अर्धनारीश्वर निबंध। इस प्रकार एक से लेकर के तेरह तक आपको याद कर ही लेना है। एग्जाम में यह प्रश्न आते ही आते हैं, ठीक है। प्यारे बच्चों कल मैं आपको प्रथम अध्याय यानी कि बातचीत शुरू करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।